कल रात में बनाए थी लिट्टी और चीकन तो चीकन दो कहको सब को आती है बनाने रही बात लिट्टी करने भी restrictive बत रहते हैं पाट में कोई और तरीकाते विला चीकर चीकरेट करou तो प्लीज बने तए आप लोग मैं विडियो बना करें रखें हूं अभी में दिखाऊंगी आप लोगों को और एक्शली जो गाव में बनती है नवीटी जो आग पर बनती है लीटी वही वाली लीटी मैं सेम्मों ऐसी बनी हुई थी मैं कूकाल में बनाय थी और फर्स्ट ब तो प्लीज उस पे आप लोग कुछ ऐसा हो नहीं कीजिएगा और थोड़ी से जल गए थी और दूसरे टाइम कोई भी चाहता है कि थोड़ा सा अच्छा कोशिस करूँ बनाने का तो मैं लेज के चलती हूं आप लोग को वीडियो के तरह और आप लोग देखिए और बताये औ कि आप लोग बना हैं इसके पहले ट्राइ किये हैं या नहीं या मेरे वीडियो फस्ट पर देख रहे हैं आप लोग तो चलिए में पहले ले चलते हूं आप लोग के वीडियो की तरफ तो गाईज जैसे कि आप लोग देख रहें यहा पे मैं यहां पे आटे गुद के रखी थी और यहां पे सत्तू बना के रखी थी जो की आटे में भरके बनते हैं और ऐसे लिटी तो मैं यहाँ पे जितना सारा लीटी में यहाँ पे लगा रखी हूं बस इसी को पहले मैं ट्राइ करके देख रही हूं अगर सही बन जाए तब मैं कुकर में ही बनाओगी नहीं तो मैं तेल में तलके निकाल दूगी इसको तो बने रही आप लोग मेरे ब्लोग में और देखिए कैसा बन रहा है कैसा नहीं फर्ष्ट बन में ट्राइ कर रही हूँ बनाने के लिए तो कैसा बन रहा है तो चलिए मैं लेकर चल रही हूँ फिलाल इसको कूकर में डालके देख रही हूँ है ना। तो गाईस यहां पे Buddhist कूकर को चरहाती हूं आप लोग देख सकते हैं और एक दाम मतलब कम की हूँ मेडियम पे की हूँ इसको और कूकर में न मैं इक चमस जैसे कि आप देख सकते हैं एक चमस में तिल डाली हूँ ताकि यह जो है ना चिपके नहीं इसमें जब मैं लीटी डालू उसके लिए तो एक गर्म भी हो गई है अब मैं इसमें डालूंगी ओ जो मैं लीटी भड़कर रखी हूँ आटे में तो डालूंगी तो गाइज फिलहाल अब मैं इसमें लीटी डाल दे रही हूँ तो गाइज जैसे कि आप देख रहे हैं मैं यहाँ पे जितना लीटी भ़कर रखी थी और डाल दी हूँ और इसमें एकदम हलका सा तेल डाली हूँ आप लोग तेल नहीं भी डालिएगा तो बाद में आप लोग तेल लगा डाल सकते हैं या घी डाल सकते हैं इसमें तो मैं इसलिए डाली कि क्योंकि मैं फर्ष्ट बर बना रही हूँ तो मुझे ऐसा लगा कि कहीं चिपकने लगेगा इसमें इसके लिए मैं इसमें टेल डाल दी के फिर चีपकना होगा तो नहीं कर तो तक तक कान क्योंकि फिर चीपकता तो प्रोलम होती मुझे अब फ़स्ट बर बना रही हूँ यह वर अंदाज मुझे आती है तो उसकी बात अलगहोती है अब यहाँ पर मैं तो गाइस यहाँ पे जो कूकर का रबबर होती हो जो सीटी होती हो मैं दोनों निकाल दी हूँ और निकाल कर एकदम देख सकते हैं देखते हूँ दिखाऊंगी मैं आप लोग से तो गाइस फिलाल यहां पे 5 मिनट के पांच मिनट से ज्यादा हो गई है साथ याट मिनट हो गई है तब मैं देख रही हूँ कैसे बनी हुई है यह चमच के मदब से यह जो भी हो वो धोरी सी जल गई है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हूं डाइस लिट्टी तो अच्छी लग रही है देखने में जैसे आग्पे गाव में बनती है जो बीच वाली है थोड़ी सी जल गई है तो देखते हैं आगे क्या होती है अब ना इसको जैसे प्लट ना होगा तो यह गर प्लट को उसके बद ऐसे से घुमा देंगी तो गुल गोसा है एक प्लट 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 से जाएगी तो गाईस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं लीटी कुछ इस तरह से बढ़ रही है और मैं ना इसमें अभी गही डाली हूँ गही डालने के बाद मैं इसको ऐसे ऐसे कर दी हूँ ताकि गही मिल गया है इसमें और अभी थोड़ी सी और होगी है यह पूरी तरह से पकी हुई नहीं है तो गाइस लिटी बनके कुछ इस तरह से हो गया है और मैं इसमें गही लगा दी हूँ यह ना थोड़ा से जल गया क्योंकि मैं फर्स्ट पर बनाए हूँ इसके लिए उतना अदाज नहीं मिला इसके लिए थोड़ी से जल गई है नहीं तो बाकी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से लिटी बन गई है एक बार ऐसे करने में इस खुल जा रही है तो गाइस कॉमेंट में बताई ही आप लोग कि आप लोग ऐसे बनाए हैं कि नहीं मैं और मैं फर्स्ट पर बनाए तो कैसा लगा तो गाइस मैं वीडियो कहीं पर कर रही हूं और अगर बनाए ही आप कर रही हैं